दोस्तों, हर एक माँ बाप चाहते हैं कि उनका जो बच्चा है अच्छे से कॉलेज में पढ़े, मतलब उसका जो एजुकेशन लेवल है अच्छा रहे। हर एक स्टूडेंट भी ये चाहता है कि वो अपने माँ बाप के लिए पढ़ लिख कर कुछ काम कर सके। लेकिन काफ़ी सारे लोगों के ये सपने जो है अधूरे रह जाते हैं, क्योंकि उनको जो है पढ़ाई को लेकर उनकी जो आर्थिक तंगी होती है, जिसके कारण वो पढ़ाई नहीं कर पाते हैं और पढ़ाई के लिए उनको जो है लोगों के सामने हाथ फैलाना पड़ता है पैसों के लिए। लेकिन अब आपको घबराने की जरूरत नहीं है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की एक ऐसी योजना है जिसके अंतर्गत आपको जो है पढ़ाई के लिए एजुकेशनल लोन प्रोवाइड किया जाता है, जिसमें कि आप कोई भी कोर्स करते हैं, चाहे आप ग्रेजुएशन करते हैं, आप पोस्ट ग्रेजुएशन करते हैं या कोई दूसरा भी कोर्स करते हैं, इंजीनियरिंग कॉलेज का अगर आप कोई कोर्स करते हैं या मेडिकल कॉलेज का कोई कोर्स करते हैं, तो यहां पर आपको जो है गवर्नमेंट की तरफ से एक लोन प्रोवाइड किया जाता है जिसको कि आप ले सकते हैं। अब दोस्तों, आप जो है इस लोन को कैसे ले सकते हैं, आज के इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताने वाला हूं कि किस तरह से आप जो है इस लोन के लिए अप्लाई करेंगे। साथ ही साथ इस वाले लोन पर आपको जो है पैंतीस परसेंट की सब्सिडी मिलती है, मतलब जितना लोन अमाउंट आपको मिलेगा यहां से उसमें से आपको जो है पैंतीस परसेंट अमाउंट नहीं भरना होगा। तो वीडियो काफी ज्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाली है आप सभी के लिए, तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखिएगा। और हाँ, अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। इसी तरह का डिजिटल इंडिया से रिलेटेड कंटेंट आप लोगों को हमारे चैनल पे मिलता रहता है। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, उसके लिए सबसे पहले आपको जो है आपके मोबाइल के या लैपटॉप के किसी भी एक ब्राउजर में सर्च कर लेना है जन समर्थ पोर्टल, ठीक है ना। लिंक आपको जो है नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने पहले ही वेबसाइट ओपन हो जाती है जन समर्थ की। आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक कर देना है। डायरेक्ट लिंक पर अगर आपको जाना है तो नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन से आप जा सकते हैं। तो यहाँ पर आ जाने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको सबसे पहले लैंग्वेज सिलेक्शन का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ से आप जो है अपनी लैंग्वेज को सेलेक्ट कर सकते हैं। हम सिंपली इसको इंग्लिश में ही रहने देंगे। आपको पॉपअप को सिंपली क्लोज करना है। उसके बाद आपको नीचे की तरफ आना है। तो, तो यहाँ पर आपको जो है पहले ही नंबर का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा education loan, ठीक है ना। ये इसके लिए आप जो है एक स्कीम अवेलेबल है। तो आपको क्या करना है, सिंपली चेक एलिजिबिलिटी के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस तरह के ऑप्शंस ओपन हो जाएंगे। तो यहाँ पर आपसे जो है आपके एजुकेशन के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन पूछी जाएगी, आपको यहाँ पर इसको फिल कर देना है। जैसे कि यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा कि आपकी जो लोकेशन है एजुकेशन की वो इंडिया के अंदर है या आउटसाइड ऑफ इंडिया, मतलब आप जो पढ़ाई कर रहे हैं वो इंडिया में करना चाहते हैं या इंडिया के बाहर करना चाहते हैं, आप यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग इसको सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है ना। आपकी जो फैमिली है उसकी इनकम क्या है, एनुअल इनकम क्या है, मतलब साल भर में आपकी कंप्लीट फैमिली कितना पैसा कमा लेती है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे की तरफ आ जाना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है आपकी कैटेगरी सेलेक्ट करने का। तो यहाँ से जो है आप अपनी कैटेगरी को सिलेक्ट कर लेंगे, जो भी आपकी कैटेगरी है, जनरल कैटेगरी, ओबीसी कैटेगरी, वो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे।
उसके बाद यहाँ पर आपको जो है कोर्स सिलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पर आप सिलेक्ट कर सकते हैं कि आपको जो है पढ़ाई कहाँ तक करनी है, ग्रेजुएशन करनी है, पोस्ट ग्रेजुएशन करनी है, आपको जहाँ तक भी पढ़ाई करनी है वो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है ना। या आपको इससे अदर करनी है तो आप यहाँ अदर वाले पे टिक मार्क कर सकते हैं। अभी यहाँ पर आपके जो कोर्स है उसकी लेंथ कितनी है, एक साल की, दो साल की, तीन साल की, वो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे ईयर वाइज, ठीक है ना। उसके बाद आपका जो कोर्स है फुल टाइम है, पार्ट टाइम करना चाहते हैं, ठीक है ना, वो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपका जो कोर्स है इसके लिए आपको कितनी फीस लग रही है, जैसे कि आपको यहाँ पर तीन लाख रुपए लग रही है तो यहाँ पर आप इंटर कर देंगे तीन लाख। इन्वेस्टमेंट करने के लिए आप जो है कितना पैसा पे कर सकते हैं इस कोर्स को करने के लिए, जैसे कि आपके पास मान लीजिए चालीस हजार रुपए है तो आप यहाँ पर चालीस हजार रुपए इंटर कर दीजिए। बाकी का जो दो लाख साठ हजार रुपए है ये गवर्नमेंट की तरफ से आपको प्रोवाइड किया जाएगा एज ए एजुकेशनल लोन, ठीक है ना। तो आपको यहाँ पर सारी चीजें सिलेक्ट करने के बाद कैलकुलेट एलिजिबिलिटी के ऊपर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस पेज ओपन हो जाएगा। अभी दोस्तों यहाँ पर आपको जो है दो लाख साठ हजार रुपए का लोन प्रोवाइड किया जाएगा और इसमें यहाँ पर आपको जो है अट्ठासी हजार रुपए की सब्सिडी अमाउंट प्रोवाइड किया जाएगा। मतलब दो लाख साठ हजार का लोन आपका यहाँ पर रहेगा, जिसमें कि अट्ठासी हजार रुपए आपको नहीं भरना है, ठीक है ना। बाईस सौ साठ रुपए की यहाँ पर आपकी जो है ई एम आई आएगी, मंथली ई एम आई जो है वो यहाँ पर आपको पे करनी होगी। ये बीस साल तक के लिए रहेगी, ठीक है ना। अगर आप इस लोन को लेना चाहते हैं तो आपको सिंपली क्या करना होगा, लॉग इन टू अप्लाई वाले बटन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप यहाँ पर लॉग इन टू अप्लाई वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर डालने का ऑप्शन आ जाएगा। एक मोबाइल नंबर आप यहाँ पर इंटर करेंगे, इस वाले कैप्चा को आप यहाँ इस वाले बॉक्स में फिल करेंगे, टर्म कंडीशन पे क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आप टर्म एंड कंडीशन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर पॉलिसी आ जाएगी। तो आपको जो है यहाँ पर पॉलिसी को रीड कर लेना है। सबसे नीचे जाएंगे आप स्क्रॉल करके, आपको यहाँ पर नेक्स्ट का बटन मिल जाएगा। आप सिंपली नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको टर्म कंडीशन का ऑप्शन आ जाएगा, आप इसको भी रीड कर लेंगे। स्क्रॉल करके आप जो है डायरेक्ट नीचे की तरफ जाएंगे। उसके बाद आपको सिंपली यहाँ पर भी नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। लास्ट में आपके पास में डिस्क्लेमर का ऑप्शन आता है, तो आप यहाँ पर नीचे की तरफ आएंगे, स्क्रॉल करके टर्म कंडीशन को एक्सेप्ट करेंगे, एग्री वाले बटन पे क्लिक करेंगे। अब दोस्तों जो मोबाइल नंबर आपने यहाँ पर प्रोवाइड किया है उस पर आपको ओटीपी भेजने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो सिंपली आप यहाँ पर गेट ओटीपी वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। तो जैसे ही आप सेंड ओटीपी वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल पर एक ओटीपी भेजा जाएगा। ओटीपी आपको यहाँ इस बॉक्स में फिल कर देना है। जैसे कि आप देख रहे हैं ओटीपी सेंड सक्सेसफुली। तो चलिए हम ओटीपी इंटर कर लेते हैं। जैसे ही आप यहाँ पर ओटीपी इंटर कर देते हैं तो आपके सामने दोबारा से यहीं पर स्कीम दिखाई जाएगी। जैसे कि आप देख रहे हैं, आपको अब यहाँ पर प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आपको जो है यहाँ पर आपके फॉर्म का रिव्यू दिखाया जाएगा, आपने कौन-कौन सी चीज़ें यहाँ पर सिलेक्ट की थी। अगर आपने जो है सारी चीज़ें सही से फिल की है तो आप इसको कंटिन्यू करेंगे। अगर आप इसमें कुछ बदलाव करना चाहते हैं तो आप एडिट वाले बटन पर जाके इसको एडिट कर सकते हैं। हम सिंपली कंटिन्यू वाले बटन पर क्लिक करेंगे।
तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस पेज ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको इस लोन के लिए जो आवश्यक डॉक्यूमेंट है जो कि आपके पास में होना चाहिए, आप देख सकते हैं आधार कार्ड आपके पास में होना चाहिए, पैन कार्ड आपके पास में होना चाहिए और एक बैंक अकाउंट आपके पास में होना चाहिए। ये तीनों चीज़ें अगर आपके पास हैं तो आप सिंपली प्रोसीड वाले बटन पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर आपको यूआईडी ऑथेंटिकेशन करना होगा, उसके लिए आप सिंपली स्क्रॉल करके नीचे की तरफ आएंगे, नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको इनकम टैक्स का एक ऑप्शन आएगा, आप सिंपली स्क्रॉल करके नीचे की तरफ आएंगे, नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर उद्यम रजिस्ट्रेशन का आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा, आप सिंपली स्क्रॉल करके नीचे की तरफ आएंगे, नेक्स्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको चेक का एक ऑप्शन मिलेगा, आप स्क्रॉल करके नीचे की तरफ आएंगे। उसके बाद आप जो है नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक करेंगे। अभी आपको यहाँ पर अदर कंसेंट का एक ऑप्शन मिलेगा, तो इसको भी आपको सिंपली स्क्रॉल करके नीचे चले जाना है, एग्री टू प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो अब आपके सामने यहाँ पर आधार के से रिलेटेड जो भी ऑप्शन है सारे के सारे ओपन हो जाएंगे। सबसे पहले तो यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर डालना होगा, उसके बाद टर्म और कंडीशन को एक्सेप्ट करना होगा। उसके बाद नीचे की तरफ आएंगे, आप जो है यहाँ पर अपनी पैन नंबर की डिटेल डालेंगे, जिसमें कि आप अपना पैन नंबर डालेंगे, सबमिट वाले बटन पे क्लिक करेंगे और दोनों चीज़ों को आप फिल करके डायरेक्टली सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों यहाँ पर आप जितनी भी सारी इन्फॉर्मेशन डालेंगे वो सारी की सारी आपकी एजुकेशनल इन्फॉर्मेशन रहेगी, मतलब आपको एजुकेशन कहाँ से करना है, कौन से इंस्टीट्यूट से करना है, उसकी फीस कितनी है, वहाँ पर आपको कौन कौन सी फैसिलिटी मिलती है, तो वो सारी इन्फॉर्मेशन जो भी आपसे मांगी जाएगी आपको यहाँ पर इन दस पॉइंट में उस इन्फॉर्मेशन को कंप्लीटली फिल करना है। अब मैं इसलिए इस इन्फॉर्मेशन को फिल नहीं कर सकता क्योंकि मैं तो स्टूडेंट हूँ नहीं, तो मैं तो एजुकेशनल लोन नहीं ले सकता, इसलिए मैं ये वाली प्रोसेस जो है कंप्लीट नहीं कर पाऊंगा। आप जो है यहाँ पर हर एक चीज़ को, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं आधार तक तो हमने यहाँ पर देख लिया है, बाकी अब आपसे यहाँ पर जो है इंस्टीट्यूट के बारे में, आपकी एजुकेशनल के बारे में जितनी भी सारी इन्फॉर्मेशन है वो सारी आपसे मांगी जाएगी। आप सिंपली फिल करते चले जाइए और सबमिट करते चले जाइए। लास्ट में आपके सामने एक ऑप्शन आएगा जिसमें कि आपको जो है काफ़ी सारे बैंक दिखाई देंगे, कौन सा बैंक आपको कितना लोन प्रोवाइड करेगा वो सारी चीज़ भी आपको दिखाई देगी स्क्रीन पे, ठीक है ना। तो आपको जहां से बेस्ट लोन मिलेगा आप उस बैंक को सिलेक्ट कर लीजिए और उस जैसे ही आप उस बैंक को सिलेक्ट करेंगे और जैसे ही आप उस बैंक को सिलेक्ट करेंगे तो उस बैंक के द्वारा आपको जो अमाउंट जो बैंक चाहता है वो अमाउंट आपको फॉर आपके अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाएगा। इस तरह से दोस्तों आप जो है education loan को ले सकते हैं।
तो दोस्तों इस तरह से आप जो है यहाँ पर education loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आज का वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए, आपको इसी तरह की हेल्पफुल इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी। तो आज के लिए इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नई नॉलेजेबल इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।